दोस्तों यह जो फपवाद है यह फोई का एकस अड्रेड वाज़से तो 2 सिरीज में लांच किया गया था विव एकसंडलड प्रों यहाँ पे मेरे पास जो है वह एकसंड़ेड काफी हेबी लाइक इसका कैमरा मिलता है जो रिंग शेप में मिलता है वैसे तो वीव का एक संड शरीज काफी जाना आपि से ब्सक्राइब है बाटकर में लेने लेंड है इस वीडियो पे आप काफी जादा अपने लेंस को बनाने का रीजा ने काफी जादा कॉस्टली उनके लेंस आते हैं पर यहां पर जो इस फोन के अंदर आपको को जाइस के साथ कामरा मिलता है और जाइस का मतलब है कि हाँ इसका क्वालिटी काफी एक टॉप नोच आप लोग को देखने को मिलेग है मतलब असारी से चार्ड का फोटो आप लोग ले सकते हैं वैसे तो इसमें वाटर पूफिंग मिल जाता है यहां तक कि आप लोग को इसका बॉडडी आता है अभी हम लोग इसका करने वाले है पानी में डालेंगे उसके बाद आप लोग को दिखाएंगे कि क्या यह पान को देखते हैं फिलाल तो इसके नीचे आप लोग को यूएसबी टाइप सी मिलता है साथी में यहां पे यहां सीम स्लॉट डेखने को मिल जाता है जो नैरो सीम के साथ आता है फाइब जी के 11 बैंड इसके अंदर मिल जाता है आज के टाइम पे और दोनों 5G सीम को आप असा अंदर पोर्सेशन मिलता है मिडिया टेक का 9300 वला वॉड में वाला चीप मिलता काफी अच्छा है इसमें असा देख के अगी नहीं कर पाईएगा वाइज लेवल का गेमिंग इसके अंदर से नहीं होता है नार्मली आप लोग गेमिंग कर सकते हैं अगर आप लोग गेमिं लगने वाला है दोस्तों यहां पे आप लोग को डिस्प्लेय मिलता है वह मिलता है LTPO AMOLED डिस्प्लेय वन बीट कलर इसमें आप लोग को परड्यूस होता है जो काफी हाइली कलर बोल सकते है AMOLED में और यह लगभग एक लाग कलर एक बार में परड्यूस करता है यहां पर आप लोग को 6.78 इंट इस्प्लेय मिलता है विडियो को 4K में रिकॉर्ड नहीं करता है मतला है बैक कैमरा आप लोगो को 4K 60fps सपोर्ट करता है बट इसके अंदर जो आप लोग को operating system है वह मिलता है आप लोग को 14 मिल जाता है और fun touch OS के साथ आता है वैसे अगर देखा जाए तो Android 14 पर यह काम कर रहा है अभी के time पे Android 14 latest है तीन साल का आप लोग को update इसके अंदर दिया जाएगा साथ में चार साल का security update इसके अंदर आप लोग को मिलेगा वैसे अगर हम लोग बात करें ब्लूटूथ और Wi-Fi की तो Bluetooth आप लोग को 5.4 मिल जाता है जो लेटेस्ट Bluetooth है अभी के time पे और Wi-Fi की बात करें तो 2.4 GHz प्लस में 5 GHz दोनों सपोर्ट करते हैं इसके अंदर इससे आप लोग को काफी जादा लेटेस्ट इसके अंदर Wi-Fi और Bluetooth मिल जाता है इसके अंदर दो आते हैं पहला आता है 12 GB RAM और 16 GB RAM के साथ आने वाला जिसमें आप लोग को जो RAM है वो LPDDR 5 RAM मिल जाता है दोनों RAM प्लस में आप लोग जितना RAM है उतना ही आप लोग कर सकते हैं साथ ही में आप लोग के साथ ही मिलता है 256 GB और 512 GB जो आता है 30fps का वीडियो क्या दोस्तों यह जो क्वालिटी है वह क्वालिटी 1080 मतलब HD में आप लोग को देखना को मिल दोस्तों यह क्वालिटी आप लोग को 4K में 30fps से देखने को मिल और 4K में 30fps का क्वालिटी है जस्त सं से आप लोग को दिखाया जाना है कि क्या वदलाग यह रिकॉर्ड कर रहा है कुले यह जो क्वालिटी है काफी ही कम को लगता है कि नचलों और वैस्क क्वालिटी आप लोग को लगेगा फिलाल इसके जो में जो sensor है 60fps पे आप लोगों को 4K का footage दिखाते हैं दोस्तों यह जो quality है सबसे high level quality है इस phone का इसके बाद इस phone पे 4K quality नहीं आता है 4K 60fps पे quality और देख सकते हैं जो quality और जो यह maintain कर रहा है पुड़ा sun के हिसाब से पूरा maintain आप लोगों को कर रहा होगा यहां पे जो वीडियो quality है तो इससे समझ सकते हैं क्या high quality का footage यह देता है दोस्तों यह quality है यह quality 1080p 30fps पे है क्योंकि लिए इस phone के अंदर आप लोग को HD quality ही मिलता है HD से उपर कोई quality इस phone के अंदर नहीं मिलता है क्योंकि लिए यह phone सिर्फ HD record करता और यह 30fps का quality है सिर्फ करते हैं इसको 60fps पे HD में देखते हैं उसका quality कैसा है दोस्तों यह quality है यह quality HD में 60fps हो और इस phone का सबसे highly quality है selfie camera से जो आप लोग को दिख रहा होगा पीछे मेरे sun है और कितना असानी से और कितना अच्छे तरीके से sun को maintain कर रहा है को समझ में आ रहा होगा इसमें कोई 4K footage आप लोग नहीं record कर सकते selfie camera से दोस्तों इसमें चो स्टेप्लाइस mode आता है वो सिर्फ और सिर्फ HD 60fps 30fps को support करता है तो उसी से आप लोग स्टेप्लाइस mode दिखाते हैं तो यहां पे आप लोग देखे हम पीछे के तरफ दौर रहा है पिर यहां पे काफी जादा ही लेखे प्रैपलाइब देखने को मिल रहा होगा और काफी जादा इस टेवल में आपको देखने को मिल रहा हुआ है तो है अगो कि दोस्तों इसका पटने वहां इस एक तो आने वाला नहीं आप लोग दिखाते हैं तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं इतने ज्जादा इसक्रेच्छ के बाद भी यह फों में एक भी इसक्रेच नहीं रहने वाला यह कि ऐसे करने के बाद इस सारा यहां से रीमुव हो जाएंगा यहां इसको घट सकते हैं नॉरिमल आपके बाद कोई बीचीज है इसको को सकते पिए इस पूरा घट जाएगा आए एक है जाता कुछा का कर सकते हैं आप कर लीजिए और यह ऐसे ऐसे कर लीजिए यह पूरा स्क्राइच रिमूब हो जागा इस फोन का सबसे बैस थिंग हमको इस फोन का यही चीज़ लगा है कि स्क्राइच प्रूफ है यह फोन दोस्तों इस फोन के अंदर आप लोगों को आई-पी 68 रेटिंग मिलता है और आई-पी 68 रेटिंग वाटर और डस्ट अरिस्टेंस दोनों को एक तरीके से हाइली उपर ले जाता है वाटर प्रूफिंग के दौर पर जैसा कि आप लोग यह पर देख सकते हैं इसके अंदर हम लोग पूरा तरीका से पानी डाल चुके हैं और काफी मतलब कोई भी ऐसा डिकत नहीं आ रहा है इस फोन के अंदर अभी जस्ट आप लोग को दिखाने वाले हैं दोस्ते इस फोन के अंदर ऐसा कोई भी दिकत नहीं आ है और आप लोग देख सकते हैं काफी अच्छा यहां पर वर्क कर रहा है और अभी भी कर रहा है दोस्ते यह वीडियो आप लोगो कैसा लगा जरूर से कॉमेंट पर बताईएगा और अच्छा लगने पर एक लाइक जर नेक्स्ते वीडियो में